Hello everyone, welcome to my channel Juhis Lifestyle. तो कैसे हैं आप लोग? I am sure आप सभी बहुत अच्छे होंगे एंड मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो अभी मेरे लॉन्ग वीडियोस आने में थोड़ा वक्त लग जा रहा है क्योंकि अब मैं थोड़ी सी बिजी चल रही हूँ। मैं कोशिश करूँगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लॉन्ग वीडियो अपलोड करूँ। और आज का जो लुक मैंने क्रिएट किया है वो specially wedding function, party function के लिए ही क्रिएट किया है। एंड ये makeup लुक क्रिएट करना बहुत ही ईजी था। अगर आप बिगनर हो तो भी आप इजीली इस makeup लुक को क्रिएट कर सकते हो। जस्ट बाय सिंपल स्टेप्स मैंने ये लुक अचीव किया है। एंड अगर आपको ये लुक पसंद आ रहा है तो मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड अगर आपको ये makeup लुक मेरी पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। So without wasting further time, let's move to the video. So before starting my makeup, मैं आपके साथ एक छोटा सा स्किन केयर रूटीन शेयर करूंगी जो मैं यूजुअली अपने makeup से पहले फॉलो करती हूँ। And skin care routine follow करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है because जितना अच्छे से आप अपने स्किन को प्रेप करोगे makeup के लिए उतना ही फ्लॉलेस और लॉन्ग लास्टिंग makeup आपका निकल के आता है। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट बेनिफिट होती है स्किन केयर रूटीन फॉलो करने की वो ये होती है कि जब आप अच्छे से अपने स्किन को प्रेप करते हो तो वो आपके स्किन में एक लेयर प्रोवाइड कर देता है जिससे जो भी makeup आप अपने फेस पे अप्लाई करोगे वो डायरेक्ट आपके स्किन को टच नहीं करेगा, आपका स्किन उस makeup को डायरेक्टली अब्जॉर्ब नहीं करेगा, डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में नहीं आएगा। स्पेशली जिनके एक्ने प्रोन स्किन होते हैं उनके लिए तो स्किन केयर रूटीन फॉलो करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अगर आपका फेस डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आएगा makeup के तो उससे आपको एक्ने होने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो इसीलिए स्किन केयर रूटीन फॉलो करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो जो स्किन केयर रूटीन मैं फॉलो करती हूँ वो स्किन केयर रूटीन मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही छोटी सी स्किन केयर रूटीन है बट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। So let's get started. So यहाँ मैंने अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लिया है एंड फर्स्ट थिंग जो मैं यहाँ पे अप्लाई करने वाली हूँ वो है ये लैक्मे पीच मिल्क। ये बहुत ही अच्छा एक मॉइस्चराइजिंग क्रीम है और जो सबसे अच्छी बात है इस क्रीम की वो ये है कि आप इसे विंटर और समर दोनों में यूज़ कर सकते हो। हाँ, अगर आपके थोड़ी ऑयली स्किन है तो आप इसे थोड़े कम अमाउंट में यूज़ करो, but if you have dry skin तो आपको अपने स्किन को तो अच्छे से प्रेप कर लेना चाहिए with the help of moisturiser और फेस सीरम, जो भी आपको अच्छा लगे। The next skincare product which I am going to use is this Purplle का 24 karat gold oil and this oil is just amazing. ये आपकी स्किन पे बहुत अच्छे से ग्लाइड ऑन करता है, एक ग्लोई लुक प्रोवाइड करता है। अगर आप कोई हैवी makeup लुक क्रिएट कर रहे हो तो आप इससे डेफिनेटली यूज़ करना। And it has this golden chunks जिसके कारण आपके फेस पे एक बहुत ही सटल सा ग्लोई लुक आ जाता है।
And the last product of my skincare routine is this lip balm. This is Sugar का moisturizing lip balm. So मेरा स्किन केयर रूटीन कंप्लीट हो चुका है, तो अब चलते हैं makeup प्रोडक्ट्स की तरफ। To start my makeup first I am using this NY Bae का प्राइमर, जो आपके पोर्स को काफ़ी अच्छे से मिनिमाइज़ करता है, बहुत ही स्मूथ फिनिश प्रोवाइड करता है makeup बेस के लिए। Very little amount of primer is sufficient for your face. आप इसे अच्छे से डैपिंग मोशन में अपने फेस पे अप्लाई कर ले and after that you have to blend well. तो नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ वो है ये स्विस ब्यूटी का इल्यूमिनेटर और इसका शेड है 01 गोल्डन पिंक। वैसे जितने भी makeup प्रोडक्ट्स या स्किन के प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ उन सब के डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से भी जाके आराम से चेक कर सकते हो। इल्यूमिनेटर को अगर आप अपने हाई पॉइंट्स पे अप्लाई करोगे तो ये लाइक बहुत ही अच्छा सा फिनिश देता है, ग्लोई लुक प्रोवाइड करता है makeup पे। You can see कितना क्लियर ग्लो आ गया है मेरे फेस पे। तो इसे मैं अपने हाई पॉइंट्स पे ही अप्लाई करती हूँ सो that कि मुझे एक ग्लोई इफ़ेक्ट मिल जाए अपने makeup बेस के लिए। For foundation I am using Maybelline Fit Me का फाउंडेशन इन the shade 128 जो मेरा शेड है। Another tip which I want to give is कि फाउंडेशन को हमेशा इस तरह से ब्लेंड और रब करके अपने फिंगर्स से यूज़ करना चाहिए। ये इससे क्या होता है ना कि बहुत ही स्मूथ सा बेस आपको मिल जाता है अगर आप इस तरह से अपने फाउंडेशन को अप्लाई करते हो। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करते हो तो वो थोड़ा सा केकी हो सकता है, तो इसीलिए ये मेथड काफ़ी सही रहेगा आपके फाउंडेशन एप्लीकेशन में। एंड मेक श्योर आप अपने ब्यूटी ब्लेंडर को अच्छे से स्क्वीज़ आउट कर लो, ज़रा सा भी इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आपका जो भी फाउंडेशन है वो अच्छे से ब्लेंड नहीं होगा। एंड ये ड्राई भी नहीं होना चाहिए। अगर ये ब्लेंडर ड्राई रहेगा तो जो भी फाउंडेशन आपके फेस पे है वो सारा ब्लेंडर एब्जॉर्ब कर लेगा। तो मेक श्योर ये अच्छे से स्क्वीज़ आउट भी हो जाए और ड्राई भी ना रहे। तो आपको अपना नेक एरिया बिल्कुल नहीं भूलना है। अगर आप वहाँ फाउंडेशन अप्लाई नहीं करोगे तो आपका फेस और नेक दोनों डिफरेंट दिखेगा, जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। सो मेक श्योर आप अपने नेक एरिया पे भी अच्छे से फाउंडेशन को अप्लाई करो। To conceal my pigmented areas और डार्क स्पॉट्स मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Maybelline Fit Me का concealer in the shade 25 medium.
अगर आप अपने कंसीलर को इस तरह से अपवर्ड डायरेक्शन में ब्लेंड करोगे तो आपका फेस थोड़ा सा लिफ्ट अप लगेगा। तो ये आपको एक सही तरीका होता है कंसीलर को अप्लाई करने का। सो अपने फाउंडेशन और कंसीलर को सेट करने के लिए मैं यहाँ पे शुगर का ट्रांसल्यूसेंट पाउडर यूज़ कर रही हूँ एंड आप यहाँ पे कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं।
यहाँ ट्रांसल्यूसेंट पाउडर की हेल्प से मैं अपने फेस को थोड़ा सा बेक कर ले रही हूँ एक प्रॉपर शेप देने के लिए। और आईब्रो को रिफाइन करने के लिए मैं यहाँ पे शुगर का आईब्रो रिफाइनर यूज़ कर रही हूँ।
सो सबसे पहले जो मैं शेड पिक करने वाली हूँ वो है ये चॉकलेटी ब्राउन शेड। इसे अपने आईज़ पे अप्लाई करने से पहले मेक श्योर आप इसे डस्ट ऑफ कर दो कि जो भी एक्सेस है वो रिमूव हो जाए। आउटर we पे मैं इसे प्लेस कर रही हूँ और साथ ही मैं इसे इनर we पे भी प्लेस करूँगी और इसे मैं क्रीज लाइन पे भी थोड़ा सा ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंड करते हुए मैं इसे जो मैंने इनर कॉर्नर पे अप्लाई किया है वहाँ पे लेके जाऊँगी बिल्कुल हल्के हाथ से। आई शेडो को अच्छे से ब्लेंड करें because blend is the key for the beautiful eye shadow, जो मैं हमेशा अपने हर वीडियो में बताती हूँ।
एंड यहाँ मैं अपने फिंगर की हेल्प से एक शिमरी शेड को अप्लाई कर रही हूँ अपनी मिडिल ऑफ the आई में एक हॉलो I look देने के लिए। एंड now मैं अब ब्राउन और शिमरी शेड के एजेस को मिक्स कर ले रही हूँ, अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ सो that वहाँ पे कोई भी लाइन ना दिखे।
नेक्स्ट I am using ये शुगर का आईलाइनर जिसका शेड है 01 ब्लैक स्वान एंड ये एक वाटरप्रूफ आईलाइनर है। एंड यहाँ मैं बहुत ही सिंपल सा लाइनर ड्रॉ करने वाली हूँ because मैं अपने I look को ज़्यादा हैवी नहीं बनाना चाहती हूँ।
And same chocolate brown shade को मैं अपने लोअर लैश लाइन में भी अप्लाई कर ले रही हूँ और इनर कॉर्नर में वो शिमरी शेड अप्लाई करूँगी। और नोज़ कॉन्टोरिंग के लिए मैं यहाँ NY Bae का स्टिक यूज़ कर रही हूँ जिसका शेड है टॉफ़ी। ब्लश के लिए मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का पैलेट यूज़ कर रही हूँ। इसका डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। एंड ये पैलेट काफ़ी अच्छा है, बहुत ईजिली ब्लेंड हो जाता है एंड कलर भी इसका काफ़ी खूबसूरत सा है। फेस को हाईलाइट करने के लिए भी मैंने सेम पैलेट से ये हाईलाइटर शेड पिक किया है। एंड लिप्स को अंडरलाइन करने के लिए मैं यहाँ पे स्टार क्विकी का लिप लाइनर यूज़ कर रही हूँ।
To give final touch to my makeup, here I am using Sugar का Smudge Me Not lipstick and this lipstick is a smudge proof lipstick, तो ये summer and monsoon के लिए perfect है। एंड यहाँ मैं मस्कारा लगाना भूल गई थी, तो मैं यहाँ पे शुगर का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। ये भी एक वाटर प्रूफ मस्कारा है एंड काफ़ी अच्छा लेंथ भी प्रोवाइड करता है आई लैशेज़ को।
To finish off my makeup मैं यहाँ पे NY Bae का makeup फिक्सर यूज़ कर रही हूँ। So this is the final look. I hope आपको ये मेरा makeup लुक पसंद आया है और अगर आपको ये makeup लुक पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, be safe, be happy and peace.